भाई और बहनों नमस्कार आज देश के करोरों लोग दुख और घुस्से में हैं हातरस की मासून लर्की के साथ जो हिवानियत की गई वो हमारे समाज पर एक कलंग है मैं पूछना चाहते हूँ क्या लड़की होना गुना है क्या गरीब की लड़की होना अप्राव है उत्तर प्रदेश सरकार क्या कर रही थी हफ्तों तक फिर परिवार की न्याय की पुकार को सुना नहीं गया पूरे मामले को दबाने की कोशिस की गई समय पर बच्ची को सही इलाज नहीं दिया गया आज एक बेटी हमारे बीज से चले गई मैं कहना चाहती हूँ हात्रस की निर्बैया की मृट्यू नहीं हुई है उसे मारा गया है एक निश्टूर सरकार द्वारा उसके प्रशासन द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार की उपेक्षा द्वारा जब जिन्दा थी उसकी सुनवाई नहीं हुई उसकी रक्षा नहीं हुई मृट्यू के बाद उसे अपनी घर की मिटी और हल्दी भी नसीब नहीं होने लिए उसे उसके परिवार को सौपा नहीं गया एक रोती बिलक्ती मा को अपनी बेटी को आखरी बार विदा भी नहीं करने दिया गया यह गोर पाप है जोर जबर्दस्ती करके लड़की की लाश जला दी गई है मरने के बाद भी इंसान की एक गरीमा होती है हमारे हिंदु धल उसके बारे में भी कहता है मगर उस बच्ची को आनाथो की तरह पुलीस की ताकत के जोर से जला दिया गया है यह कैसा न्याय है यह कैसे सरकार है आपको लगता है आप कुछ भी कर लेंगे और देश देखता रहेगा बिल्कुल नहीं देश बोलेगा आपके अधन्याय के किलाब मैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से हत्रस के पिरिट परिवार की न्याय की मांग के साथ खरी हूँ भारत सबका देश है यहां सबको इज़त की जिन्दगी जीने का अधिकार है संविदान ने हमें यह अधिकार दिया है हम भास्पा को संविदान और देश को नहीं को आधित्यनाद सरकार को शरम से डूब मरना चाहिए जिस प्रकार का बहशीपन और दरिंदापन दरिंदगी वालमे की समाज की हमारी उत्तर प्रदेश की एक बेटी से हाथ रस में हुई और उस पर पड़दा डालने के लिए रात को धाई बजे हिंदू रिती रिवाज के खिलाफ उसका संसकार किया गया ये अपने आप में एक दर्दना घटना थी और कल रात आदित्यनाथ जी की कट पुतली वहां के डियाई जी लॉइन ओर्डर कहते हैं के बेटी से अनाचार ही नहीं हुआ आदित्यनाथ जी काश आपकी बेटी होती तो आप दर्द जानते बेटा या बेटी के साथ अगर दुरगटना हो तो कितना दर्द आत्मा को किस प्रकार से लील लेता है हमारी उस वालमी की समाज की बेटी ने डाइंग डेकलेरेशन दी है मरने से पहले आखरी ब्यान दिया है जिसमें उसने अनाचार गैंगरे बलातकार की पुष्टी की है जिन्दा रहते हुए आपने उसे जिन्दा मारा मरने के बाद उसे जूटा साबित करने का शडियंतर कर रहे हो आदित्यनाथ आदित्यनाथ इश्वर अगर कहीं है और जो है वो तुमें कभी माफ नहीं करेगा इस प्रकार के कुक्रिते के लिए इस्तीफा दो इस्तीफा दो और उत्तर प्रदेश की जन्ता में जाओ वो बताएंगे तुमको के असलियत क्या है भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार की